हेलो बच्चों, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब लोग? आप लोग को जैसे कि पता ही है कि उत्तराखंड लोक सेवा आयोग की आप लोग के assistant accountant सहायक लेखाकार की जो भर्ती आई थी, तो उसमें क्या आप लोग को पढ़ना है, उसका सिलेबस क्या रहेगा, ये सारी चीज़ें इससे प्रीवियस वीडियो में मैंने डिस्कस की थी आप लोगों के साथ। तो आज की वीडियो से हम स्टार्ट करेंगे इसके प्रैक्टिस सेशन, जिससे कि आप लोग का प्रैक्टिस होती रहे कि क्वेश्चन जिस तरह के आते हैं सेम वैसे ही कुछ क्वेश्चन हो सकता है, कभी-कभी डायरेक्टली पुटअप हो जाते हैं, कभी-कभी उससे मैच करता हुआ या उसके कॉन्सेप्ट से जुड़ा हुआ क्वेश्चन आप लोगों के एग्जाम में पूछा जा सकता है। तो उसकी प्रैक्टिस हम साथ में करते चलेंगे, जिससे कि आसानी से आप लोग की तैयारी हो जाए एग्जाम के लिए। बाकी अलग-अलग सब्जेक्ट पर जो जैसे कॉर्पोरेट अकाउंटिंग इसमें आ रही है, Financial Accounting है, Cost Accounting है, उसमें डिटेल में सिलेबस को मैंने शेयर किया है आप लोगों से इससे प्रीवियस वीडियो में, तो वहाँ पर आप उसका पूरा सिलेबस समझ सकते हैं। उसकी अलग-अलग एमसीक्यूज़ वीडियो जो हैं सब्जेक्ट वाइज आपको मेरे चैनल पर ऑलरेडी अपलोड हैं, तो आप लोग वहां से उसकी तैयारी कर सकते हैं। आपका कॉन्सेप्ट भी अच्छे से क्लियर हो जाएगा और एमसीक्यूज़ क्वेश्चन भी आप लोग के प्रिपेयर हो जाएंगे, तैयार हो जाएंगे। इस सीरीज़ में हम कंबाइंड सारे सब्जेक्ट जो भी आपके आ रहे हैं commerce में, उनका एक कंबाइंड आप लोग को वीडियोस प्रोवाइड करवाएंगे, जिससे कि साथ साथ आपकी प्रैक्टिस भी होती चलेगी। तो वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसी तरह की और वीडियोस के लिए चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर दीजिए और नोटिफिकेशन बेल को भी ज़रूर ऑन कर दीजिएगा और वीडियो को लाइक कर दीजिए, फ्रेंड्स के साथ शेयर भी करना है। चलिए शुरू करते हैं। इसमें जो फर्स्ट क्वेश्चन ले रहे हैं वो हो जाएगा debit the receiver and credit the giver, this rule is applicable to. पाने वाले को ऋणी एवं देने वाले को धनी, ये नियम लागू होगा। तो आपने पढ़ा होगा Financial Accounting में जो अकाउंट्स होते हैं तीन तरह के होते हैं, पर्सनल, नॉमिनल और रियल अकाउंट होते हैं। तो उसमें जो हम पोस्टिंग कर रहे होते हैं, जो एंट्रीज कर रहे होते हैं, उसके कुछ रूल्स होते हैं। तो वही रूल्स के में यहाँ पर आपसे पूछा है कि अगर रिसीवर को डेबिट कर रहे हैं और जो गिवर होगा उसको हम क्रेडिट कर रहे हैं, तो ये रूल जो होगा वो किस अकाउंट में अप्लीकेबल होता है। पर्सनल अकाउंट व्यक्तिगत खाता, नॉमिनल अकाउंट अवास्तविक खाता, रियल अकाउंट वास्तविक खाता, या फिर बी और सी दोनों में। तो यहाँ पर जो रिसीवर को यानी कि जो प्राप्त कर रहा है वो ऋणी हो जाएगा और जो दे रहा है वो धनी हो जाएगा। ये रूल लगता है व्यक्तिगत खाते में, पर्सनल अकाउंट में। करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन ए, पर्सनल अकाउंट। ये रूल तो पर्सनल अकाउंट का हो गया कि जो रिसीवर होगा वो डेबिट हो जाएगा और जो गिवर होगा वो क्रेडिट हो जाएगा। अगर हम बात रियल अकाउंट की करें तो वहाँ पर जो भी चीज़ें आ रही होती हैं, जो भी एसेट्स आ रही होती हैं वो डेबिट हो जाती हैं और जो भी जा रही होती हैं वो क्रेडिट हो जाएंगी। अगर नॉमिनल अकाउंट की बात करें तो वहाँ पर क्या होता है, जितने भी एक्सपेंसेस और लॉसेस होते हैं, जो भी हमारे व्यय हो रहे हैं, हानियाँ हो रही हैं, वो सब डेबिट हो जाती हैं और जो भी आय होगी या फिर जो लाभ होते हैं वो सब क्रेडिट हो जाते हैं। तो ये तीनों अकाउंट्स के आपके रूल्स हो जाएंगे अकाउंटिंग करने के, एंट्रीज करने के। नेक्स्ट क्वेश्चन है, under FIFO method stocks are shown at. FIFO विधि के अंतर्गत रहतिया दिखाया जाएगा। तो फीफो मेथड है क्या, तो इसको एक्सप्लेन करें तो first in first out method है। किसमें हम लोगों ने पढ़ा था, जो Cost Accounting थी, Cost Accounting में हम लोगों ने पढ़ा था कि फीफो मेथड है, लीफो है, हीफो है, ये सारे मेथड्स वहाँ पर हमने निकालना सीखा था। तो इसका रूल क्या होता है, फर्स्ट इन फर्स्ट आउट, जो पहले आता है उसे पहले ही इशू भी किया जाएगा। अब आते हैं क्वेश्चन की तरफ कि क्वेश्चन क्या कह रहा है कि इसके अंतर्गत रहतिया जो होता है वो किस मूल्य पर दिखाया जाता है।
इट्स ओल्ड प्राइस, इसके पुराने मूल्य पर, द मोस्ट रिसेंट प्राइस, सबसे हाल की कीमतों पर, यानी जो रिसेंटली उसकी जो मूल्य चल रहा होगा मार्केट में उस पर। थर्ड हो जाएगा द एवरेज प्राइसेस, औसत मूल्य पर। डी ऑप्शन है ऑल ऑफ द अबव, उपरोक्त सभी पर। तो जो फीफो मेथड होता है तो उसका रूल क्या हो जाता है, जो सामग्री जो मटेरियल पहले आता है उसे पहले ही हम इशू भी कर देते हैं। वहाँ पर जो लास्ट में रहतिया बचता है, स्टॉक में बचता है हमारा, तो वो जो मूल्य होगा वो करेंट का बिल्कुल प्राइस होता है। जो मार्केट में चल रही होती हैं इस टाइम कीमतें, वही कीमतें होती हैं। तो यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा option B, the most recent prices. Next question है, bonus given to employees is recorded in. कर्मचारियों को भुगतान किए गए बोनस को अंकित किया जाता है, यानी कि जो भी बोनस कर्मचारियों को दिया जाता है, एक से एक तो सैलरी दी जाती है, दूसरा उनको बोनस दिया जाता है। तो जो भी उनको बोनस दिया जा रहा है वो कहाँ रिकॉर्ड किया जाएगा? ट्रेडिंग अकाउंट व्यापारिक खाते में, प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट लाभानी खाते में, profit and loss appropriation account लाभानी नियोजन खाते में, नन ऑफ द अबव उपरोक्त में से कोई नहीं। तो जो भी बोनस दिया जाएगा तो आपको पता होगा जो एक्सपेंसेस होते हैं डायरेक्ट इनडायरेक्ट दो तरह के होते हैं। जो डायरेक्ट एक्सपेंसेस होते हैं वो सारे किस में दिखाए जाते हैं, ट्रेडिंग अकाउंट में, और जितने भी इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस होंगे वो सब कहाँ जाएंगे, प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में। जो हमारा ट्रेडिंग अकाउंट से प्रॉफिट निकल के आता है वो ग्रॉस प्रॉफिट होता है, और जो हमारा प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट से प्रॉफिट निकल के आता है वो नेट प्रॉफिट हो जाता है। तो यहाँ पर जो बोनस होगा वो हम प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में दिखाते हैं, लाभानी खाते में। करेक्ट आंसर यहाँ पर होगा ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which is not a current liability in the following. निम्नलिखित में से कौन चालू दायित्व नहीं है? क्वेश्चन में आपसे पूछ रहा है, कुछ ऑप्शंस दे रखे हैं चार जो आपकी, उसमें से आपको ये बताना है कि कौन सी करंट लायबिलिटी नहीं है। तो यहाँ पर दो तरह के एसेट्स आपकी मेनली जो फिक्स्ड एसेट हैं और करंट आपकी एसेट हो जाती हैं, या करंट लायबिलिटी और फिक्स्ड लायबिलिटी हो जाती हैं। तो यहाँ पर कौन सी चालू दायित्व नहीं है या चल दायित्व नहीं है? बैंक अधिकर्ष, ये भी आप लोग का चालू दायित्व ही होता है, चल दायित्व होता है। डूबत ऋण हेतु प्रावधान, प्रोविजन फॉर बैड डेब्ट से भी शोधनीय ऋण पत्र, जो शोधनीय ऋण पत्र होते हैं तो वो आपके चालू दायित्व नहीं होते हैं, करंट लायबिलिटी नहीं होंगे, ये आपके लॉन्ग टर्म लायबिलिटी होते हैं, दीर्घकालीन होते हैं। तो यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, शोधनीय ऋण पत्र। अब अगर हम बात करें, एक बार क्विकली देख लेते हैं कि करंट एसेट और करंट लायबिलिटी में क्या-क्या चीज़ें आएंगी। तो करंट एसेट जो होती है तो वहाँ पर कैश इन हैंड है, cash at bank, marketable securities, short term investment, debtors, bills receivables, stock है, अकर्ड इनकम है, प्रीपेड एक्सपेंसेस, ये सब हमारी हो जाती हैं करंट एसेट। और अगर हम बात करें जो करंट लायबिलिटी है तो क्रेडिटर्स हैं, बिल्स पेएबल हैं, लायबिलिटीज़ फॉर टैक्सेस हैं, आउटस्टैंडिंग एक्सपेंसेस हैं, बैंक ओवरड्राफ्ट है, प्रपोज डिविडेंड है, और भी चीज़ें इसमें आ जाएंगी। तो ये सब हो जाती हैं हमारी करंट लायबिलिटी। तो अगर क्वेश्चन आपसे पूछता है कि करंट एसेट या करंट लायबिलिटी के बारे में, तो आप आसानी से उसका आंसर दे सकते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, salary due is included in preferential creditors in case of Presidency Town Insolvency Act to extent of. किस सीमा तक लिपिक को देय वेतन पूर्वाधिकार लेनदारों में शामिल किया जाता है? प्रेसिडेंसी टाउन दिवालिया अधिनियम की दशा में रुपीज़ तीन सौ पर employees, rupees hundred पर employees, rupees twenty पर employees, rupees five hundred पर एम्प्लॉयज़। तो जो दिवालिया अधिनियम आपने पढ़ा होगा इंसॉल्वेंसी एक्ट, तो वहाँ पर दो तरह के अधिनियम पास हुए थे। एक हो जाता है प्रेसिडेंसी टाउन दिवालिया अधिनियम, दूसरा हो जाता है प्रोविंशियल इंसॉल्वेंसी एक्ट यानी कि प्रांतीय दिवालिया अधिनियम। तो दोनों के ही क्या है, रूल्स थोड़े से अलग अलग हैं और उनका क्षेत्र भी अलग है। जो आपका प्रेसिडेंसी टाउन इंसॉल्वेंसी एक्ट है वो कहाँ पर लागू होता है? मद्रास, मुंबई और कोलकाता में। इसके अलावा बाकी सभी जगहों पर कौन सा एक्ट चलता है पूरे भारत में? प्रोविंशियल इंसॉल्वेंसी एक्ट, प्रांतीय दिवालिया अधिनियम। तो यहाँ पर जो क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है, यहाँ पर आपको प्रेसिडेंसी टाउन्स अधिनियम की दशा में बताना है। तो उस दशा में क्या होता है, जो क्लर्क के लिए वो थ्री हंड्रेड और जो सेवक व मजदूर होगा उसके लिए हंड्रेड से अधिक को प्रेफरेंशियल में शामिल नहीं किया जाएगा, यानी कि तीन सौ तक ही एक क्लर्क का जो वेतन होगा वो प्रेफरेंशियल में माना जाता है। तो यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। इस तरह के क्वेश्चन में सबसे पहले ध्यान दिया करिए कि किस अधिनियम के अंतर्गत कह रहा है और उसके नियम या शर्तें क्या होंगी। तो करेक्ट आंसर है ऑप्शन ए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, under which act taxes due to the government are preferential liability. सरकार को कर की पूरी राशि किस अधिनियम के अंतर्गत पूर्वाधिकारी दायित्व होती है? यानी कि गवर्नमेंट को आपको किसी तरह का कोई जो है कर देना है, कोई टैक्स चुकाना है, तो वहाँ पर पूछ रहा है कि दोनों ही जो अधिनियम आपके प्रोविंशियल है, दूसरा हो जाएगा प्रेसिडेंसी, तो दोनों में ही किस सीमा तक वो प्रेफरेंशियल लायबिलिटी मानी जाती है। तो दोनों ही आपके जो एक्ट होंगे, प्रोविंशियल हो चाहे प्रेसिडेंसी हो, गवर्नमेंट को कुछ भी आपको देना है तो वो क्या होगा, गवर्नमेंट सबसे पहले आपसे वसूल करेगी, वो छोड़ेगी तो है नहीं। तो वही चीज़ है कि दोनों ही एक्ट आपके चल रहे हों तो उन दोनों कंडीशन में ही जो सरकार को कर की राशि देनी होगी वो प्रेफरेंशियल मानी जाती है, पूर्वाधिकार दायित्व माना जाएगा। यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा option C, both A and B. Next question है, under Presidency Town Insolvency Act nineteen nine salary due to a clerk is a preferential liability to the extent of. Presidency Town दिवालिया अधिनियम उन्नीस सौ नौ के अंतर्गत एक क्लर्क का बकाया वेतन किस सीमा तक पूर्वाधिकारी दायित्व होता है? Rupees two hundred, rupees one hundred, rupees twenty, rupees three hundred. इसी तरह के क्वेश्चन अभी मैंने कराया है आप लोगों को, तो इसका आंसर जल्दी से मुझे कमेंट करिए कि इसका करेक्ट आंसर क्या है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, if clerk salary is more than the preferential limit then the excess amount is included in. लिपिक के वेतन की राशि यदि पूर्वाधिकारी सीमा से अधिक हो तो अतिरिक्त राशि डैश लेनदारों में जोड़ी जाती है। ये तो हमें पता चल गया कि जो थ्री हंड्रेड तक का अमाउंट होगा वो लिपिक का पूर्वाधिकार माना जाएगा दायित्व। लेकिन अगर उसके आगे कोई राशि सपोज कर लीजिए फाइव हंड्रेड है तो तीन सौ तो हमारा निकल गया, वो हो जाएगा प्रेफरेंशियल क्रेडिटर्स में आ जाएगा, पूर्वाधिकारी लेनदार हो गए। लेकिन उसके बाद जो फाइव हंड्रेड था तो दो सौ एक्स्ट्रा जो बच रहा है वो कहाँ जाएगा? आरक्षित लेनदार में, अनसिक्योर्ड क्रेडिटर्स, प्रेफरेंशियल क्रेडिटर्स पूर्वाधिकार लेनदार, फुली सिक्योर्ड क्रेडिटर्स पूर्णतः आरक्षित लेनदार, पार्टली सिक्योर्ड क्रेडिटर्स अंशतः सुरक्षित लेनदार। तो वो चला जाता है आरक्षित लेनदार में, यानी कि अनसिक्योर्ड क्रेडिटर्स में। करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, while preparing statement of affairs book डेब्ट are shown under. स्थिति विवरण बनाते समय पुस्तकीय देनदारों को दिखाया जाता है। तो स्टेटमेंट ऑफ अफेयर्स या फिर स्थिति विवरण कब बनाया जाता है? जब दिवालिया अधिनियम के अंतर्गत कोई व्यक्ति दिवालिया हो जाता है तो जब उसका हम वो तैयार कर रहे होते हैं खातों की एक लिस्ट, तो वहाँ पर हमें स्टेटमेंट ऑफ अफेयर्स यानी कि स्थिति विवरण बनाना होता है। तो उसमें ही पूछ रहा है जो बुक डेप्ट्स होते हैं, पुस्तकीय देनदार होते हैं, उसको किस सूची में दिखाया जाता है। तो कई तरह की सूचियाँ इसमें बनाई जाती हैं, तो अलग अलग सूची में अलग अलग चीज़ें आती हैं। तो list A, list E, list F या फिर लिस्ट जी। तो यहाँ पर जो लिस्ट ए होती है उसके अंतर्गत अनसिक्योर्ड क्रेडिटर्स आते हैं, आरक्षित लेनदार आते हैं। लिस्ट ई में कमी हो जाती है, डिफिशियंसी होती है। लिस्ट एफ जो होती है उसमें हम बुक डेप्ट्स यानी कि पुस्तकीय देनदारों को दिखाते हैं। तो यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा option C, list F. Next question है, depreciation on the fixed asset should be allocated to the concern departments on the basis of. स्थायी संपत्तियों पर ह्रास को संबंधित विभागों में इस आधार पर विभाजित करना चाहिए। यहाँ पर क्वेश्चन पूछ रहा है जो फिक्स्ड एसेट्स होती हैं उस पर जो डिप्रिसिएशन लगाया जाता है तो अलग-अलग डिपार्टमेंट्स पर जो उससे रिलेटेड होंगे उस पर किस तरह से हमें उसे विभाजित करना चाहिए। Weight of the fixed asset, स्थायी संपत्तियों के भार के आधार पर। Value of the fixed assets, स्थायी संपत्तियों के मूल्य के आधार पर। Space occupied by the fixed assets, स्थायी संपत्तियों द्वारा घेराव के आधार पर। नन ऑफ द अबव, इनमें से कोई नहीं। तो जो भी डिप्रिसिएशन चार्ज किया जाता है वो उनके जो डिपार्टमेंट्स होंगे उनमें किस बेसिस पर डिवाइड करेंगे, तो वो हो जाता है स्थायी संपत्तियों का मूल्य, value of the fixed assets. Correct answer हो जाएगा ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, goods supplied by head office but not received by branch till the closing date is called. प्रधान कार्यालय द्वारा भेजा गया अंतिम तिथि तक शाखा को प्राप्त न हुआ माल कहलाता है। यानी कि जो हेड ऑफिस था उसने तो जो गुड्स थे वो सप्लाई कर दिए हैं ब्रांच को, लेकिन जो क्लोजिंग डेट थी ब्रांच की उस डेट तक वहाँ पर वो जो गुड्स थे वो नहीं पहुँचे हैं, वो रिसीव ब्रांच को नहीं हुए। तो इस तरह का जो गुड्स होंगे वो क्या कहलाते हैं? गुड्स इन ट्रांजिट मार्गस्थ माल, लॉस इन ट्रांजिट मार्गस्थ हानि, गुड्स रिटर्न बाय ब्रांच शाखा द्वारा वापस किया गया माल, प्रॉफिट इन ट्रांजिट मार्गस्थ लाभ। तो इस तरह के जो गुड्स होंगे जो कि रास्ते में ही हैं, अभी ब्रांच को रिसीव नहीं हुए हैं, वो कहलाते हैं। नाम से ही क्लियर हो रहा है मार्गस्थ माल, मार्ग में जो माल होगा गुड्स इन ट्रांजिट। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, in case of foreign branches the remittances to and from head office should be converted at. विदेशी शाखाओं की दशा में प्रधान कार्यालय को एवं भेजे गए रोकड़ को परिवर्तित किया जाना चाहिए। तो यहाँ पर क्वेश्चन ने पूछ रहा है क्योंकि जैसे आपने पढ़ा होगा ब्रांच अकाउंट, तो वहाँ पर कई, क्योंकि आज के टाइम में जो बिजनेस हम लोग बाहर निकल के भी कर रहे हैं तो फॉरेन में भी, विदेशों में भी अपनी ब्रांचेस होती हैं, शाखाएँ होती हैं। तो ऐसी दशा में क्या होता है कि जो हम अपने अकाउंट्स रख रहे हैं और जो हमारी ब्रांच जो विदेश में है, फॉरेन कंट्री में, वह वो भी अपने यहाँ अकाउंट्स जो रख रही है अपने, तो उसकी जो मुद्रा होती है, जो मनी होती है, उसमें चेंजेस होते हैं। जैसे हमारे यहाँ रुपया चलता है, इंडिया में रुपीज़ चलता है, लेकिन अगर अमेरिका की बात करें तो वहाँ पर डॉलर चलता है। इसी तरह अलग अलग कंट्रीज़ में उनकी जो करेंसी है वो अलग अलग है।
तो वहाँ पर क्या होगा कि उस करेंसी में चेंजेस हो जाते हैं, जिसकी वजह से प्रॉब्लम्स होती हैं। तो वहाँ पर जब हम उसको परिवर्तित करेंगे अपने आय की मुद्रा में, तो वहाँ पर कौन सा मूल्य होना चाहिए, यही आपका क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है। ए हो जाएगा ओपनिंग रेट प्रारंभिक दर से, क्लोजिंग रेट अंतिम दर, actual rate at which the remittances were made वास्तविक दर से जिस पर रोकड़ भेजा गया, या फिर एवरेज रेट औसत दर। तो ऐसी दशा में हमें वो वाला प्राइस लेना चाहिए जिस पर एक्चुअल जो उसकी रेट होती है जिस पर कि वो भेजा गया था, उस रेट पर ही क्या होता है, परिवर्तित किया जाता है। तो करेक्ट आंसर है यहाँ पर ऑप्शन सी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, in case of independent branch, branch account maintain by head office is of the nature of. स्वतंत्र शाखा की दशा में प्रधान कार्यालय द्वारा बनाया गया शाखा खाता इस प्रकृति का होता है। यानी कि कोई जो शाखा है, आपको पता होगा इंडिपेंडेंट ब्रांचेस भी होती हैं जो कि स्वयं ही माल को बेचती खरीदती कर, करती हैं और अपने अकाउंट्स रखती हैं। तो वो उस दशा में तो जो हेड ऑफिस होगा वो अपने अकाउंट्स में जो शाखा खाता खोलता है, जो ब्रांच अकाउंट खोलता है उस शाखा का, तो वो किस नेचर का होगा? पर्सनल अकाउंट होगा, व्यक्तिगत खाता, रियल अकाउंट वास्तविक खाता, नॉमिनल अकाउंट नाममात्र का खाता, एडजस्टमेंट नेचर समायोजन प्रकृति का। तो ऐसी दशा में क्योंकि वो एक स्वतंत्र शाखा जो इंडिपेंडेंट ब्रांच है वो अपना एक अलग पर्सनालिटी है, एक अलग समझ इंडिविजुअल है, तो वहाँ पर उसका जो अकाउंट खोला जाएगा हेड ऑफिस की बुक्स में तो वो हो जाएगा पर्सनल अकाउंट की तरह व्यक्तिगत खाता। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पर ऑप्शन ए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, as per cost concept assets are recorded in the books of account at. लागत अवधारणा के अनुसार संपत्तियां हमेशा मूल्यांकित की जाती हैं। मार्केट प्राइस बाजार मूल्य पर, परचेज प्राइस क्रय मूल्य पर, करेंट प्राइस वर्तमान मूल्य पर, या फिर लोएस्ट ऑफ द अबव उपयुक्त में जो भी कम हो उस मूल्य पर। तो जो लागत अवधारणा होगी उसके अनुसार जो संपत्तियां होती हैं वो हमेशा क्रय मूल्य यानी कि जो परचेज प्राइस होता है, उनकी ओरिजिनल कॉस्ट होती है, उस पर ही मूल्यांकित की जाती हैं, रिकॉर्ड्स में दिखाई जाती हैं। तो करेक्ट आंसर है यहाँ पर ऑप्शन बी परचेज प्राइस, या फिर अगर ओरिजिनल कॉस्ट दे रखी हो आंसर में आपके तो वो रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, accounting standard 19 is related with. लेखांकन मानक 19 का संबंध है लीजेस पट्टे से, इंटेंजिबल एसेट अमूर्त संपत्तियों से, इन्वेस्टमेंट विनियोग से, कैश फ्लो नगद प्रवाह से। तो क्वेश्चन पूछ रहा है जो अकाउंटिंग स्टैंडर्ड 19 है, आपकी बुक में बहुत से स्टैंडर्ड्स दे रखे होंगे तो एक बार देख लीजिएगा, कुछ इंपॉर्टेंट है एग्जाम में पूछ सकता है। तो जो आपका अकाउंटिंग स्टैंडर्ड ए एस 19 है वो रिलेटेड हो जाएगा लीजेस से यानी कि पट्टे से। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ और नए क्वेश्चंस के साथ। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर दीजिए, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर दीजिए, नोटिफिकेशन बिल्कुल भी ज़रूर ऑन कर दीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा फ्रेंड्स के साथ वीडियो को शेयर कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.